हलो एब्रिवन यूर वेलकम तो बेस्ट नोस टुटोरियल आज हम बात कर रहे वाले हैं उत्राखन के जल परपात और यह हम याद करेंगे शॉट ट्रिक्स के द्वारा तो शॉट ट्रिक है आप लोगों के देहादून के जल परपात को अगर आप याद कर रहे हैं तो उसके इसमें सभी के लिए शहिस्त्रधरहन और भास से जो है भत्त जो भत्त पॉर्ट है उसके बाद है टाईगर- टाइगर टाइगर ओं को तो तो टाइगर आप लोगों को याद रखना है देरादून में है तो टिहरी ये टिहरी में आता है तो कैम टी से आप लोगों टी से आप लोगों को याद रखना है कि ये कहां पर है आप लोगों का टिहरी में है चमोली के जल परपात याद करने के लिए आप लोग याद रख सकते हैं आम चबा आम चबा अलक नंदा मा से ह आप लोगों का माड़ा चा से चमोली चबा वसंदरा तो जो यह वर्ड है बीच में चा यह चमोली के लिए है जब आप इन ट्रिक्स को लिखेंगे एक पेज में तो आप लोगों को यहां पर इसे राउंड करते रहना है जब भी आप फॉर्मूला लिखेंगे जब भी आप नहीं पर भी लिखते हैं तो आप टी को क्या किजिए राउंड कर लीजिए आप लोगों को याद रहेगा ठीक है यहां पर आपको को राउंड करना है सबी टाइगरों को हड़ी दो यहां पर दो से आप लोगों को राउंड कर लेना है तो इस तरह से आप लोगों को याद कर लेना है तो आप लोगों याद रहेगा विर्थी जलपरपाद जो है वो मुंसियारी और पिथारगण में है विर्थी वीर से विर्थी एक चीज बहुत इंपोर्डेंट है कि कई बार जब हम तयारी कर रहे हैं या कोर्स भी हमने हम जो प्रवाइट कर वा रहे हैं उसमें अगर हम सारी चीज़ें शॉर्ट्रिक से करने की कोशिश करेंगे तो उसकी एक नहीं बुक बन जाईगा और उस बुक को भी याद करना हमें पढ़ेगा तो कुछ चीजे हैं जिने हैं आप अगर आपके पास में किसी subject में 10 chapters हैं तो उसमें से 2-3 chapter भी अगर आप short trick से कर लेतें तो काफी advance हो जाता है और short trick का मतलब क्या है उसे आप लोगों को ये भी बात समझनी है कि जो short trick होती है वो क्यों होती है ठीक है हमारा जो brain है उसमें किस इसी चीज को establish करने के लिए short trick होती है फिर हमारे दिमाग में जब वो चीज इस्टैबलिश होगे तो हमें short trick को किनारे करके उस information को repetition करना है जैसे कि मैंने आपको अभी चलिए बुगयालों के बारे में हम कल बात करेंगे लेकिन इसी को ले लेते हैं सबोज कि ये हमने कहा क यहां पर बाक कफन तो पहले हमने क्या करेंगे हमारा brain जो हो खाली i deemमटी अब हमने क्या करना है कि इसमें information भरनी है अब हम इसे रट रट के भरेंगे उससे बेटर है कि एक one limjane लिए information हमने first step में क्या करना है information हमने brain में establish कर लिया हमने अब इसके बाद क्या करना आपको जब ब्रेन में establish हो जाए तब आपको इसे practice करना है कि बागे शोर कफनी में है अब अगर आप क्योंकि हर time आपके पास book नहीं होती है तो अगर आपको अपना time save करना है तो अगर चीज़ें इस्टैबलिश नहीं कर सकते चलते चलते लेकिन अगर चीज़ें दिमाग में establish है तो आप चलते चलते उनका revision अच्छे से कर सकते हैं तो इसलिए short trick होती है कि एक बार दिमाग में चीज़ें establish हो गई अब मैं उनका जो revision होगा जो आपका एक घंटे का काम है वो आप सिर्फ 10 मिनट में कर सकते हैं तो शौट ट्रिक इसलिए होती है ठीक है लेकिन हर चीज के लिए short trick ढूणना वो solution नहीं है तो आज के लिए ये वाली वीडियो आप लोग याद कर सकते हैं एक बार फिर से इसका revision कर लेते हैं जो आप लोगों के short trick है तेहरा दून के लिए आप लोगों को याद रखना है सभी tiger को हड़ी दो टीहरी के लिए आप लोगों को याद रखना है कैमटी में tea जो है वो टीहरी का है चमोली में जलपरपात की बात करें तो आम चबा औ उसमें पीम वीर याद रहता है क्योंकि यह जो जगह है मुंशारी यह भूल जाते हैं हम लोग तो जो शुरुआत कर रहे हैं तीक है अब यह सारे जो हैं आप लोगों को एक बार याद हो गए होंगे तो आप लोग देखेंगे कि पहला है सहस्त दाहरा बट्टा परपात और यह सब किसमें हैं देहरा दोल में मैंने आप लोगों कहा किसे राउन जरूर कीजिएगा जब भी आप शॉर्ट ट्रिक लिखेंगे तो राउन जरूर कीजिएगा इसको तीहरी के जल परपात कैम्टी जैसे हम लिखेंगे और राउन कर लेंगे तो हम पता चल जाएगा यह टीहरी में है, चमोली के जलपरपाथ, इसमें आमकर music, चमोली से को रेप्रिजन करता है आम, चबा, अलकनन्दा, माणा, यह पी चमोली में और बसंदरा कितोरा. अगर आप इन चारों को लिखते हैं बार-बार लिखेंगे एक पेज ले लिए उनमें पहले उपलर को लिख लिए जैसे भीक हो जाए तो स्वाइब को अनिसे The और फिरन को बोल था कि जब भी आप किसी चीज्ट को पढ़ें तो उसे बहुत speed से पढ़े, speed reading आपकी success की क्या है, एक tool है, ठीक है, आपको speed read करना आना चाहिए, आपको speed reading करते रहना है, मतलब कहने का मतलब यह है, कि अगर एक घंडे में आप किसी topic को पूरा पढ़ते हैं, तो उससे better क्या है, कि आप एक घंडे में उस topic को 5-6 बार पढ़िए, तो first time brain को establish करने में, चीजों को establish करने में थोड़ा सा दिक्कत आएगी, लेकिन जब 5-6 बार आपके reading उस चीज के हो जाई को, brain के लिए बहुत easy हो जाता है, alright, तो चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तो के लिए goodbye, take care, all the best for your exams.